Hey guys, welcome back to my channel. आज हम Angels Fall Sometimes का सेकेंड एपिसोड को देखने वाले हैं। इस एपिसोड की शुरुआत में हांजी घर में बैठकर फुटबॉल मैच देख रही होती है, तभी उसे लिन का याद आ जाती है, तो लिन का प्रोफाइल को चेक कर रही होती है। इसके बाद हांजी लिन से मिलने के लिए जाती है और वो लिन के लिए इंतज़ार कर रही होती है। तभी वहाँ लिन आता है। तभी हांजी लिन को कॉफ़ी दिला कर देती है। लिन पूछता है, तुम तो कह रही थी तुम खुद कॉफ़ी बनाकर पिलाओगे, लेकिन अब तुम मुझे स्टोर में कॉफ़ी दिला रही हो। तभी हांजी लिन का कॉफ़ी में दो लॉलीपॉप को डुबाकर हैंडमेड कॉफ़ी है कहकर पीने के लिए कहती है और वो लिन से कॉफ़ी कैसा है कहकर पूछती है। लिन कॉफ़ी को तारीफ करने लगता है। इसके बाद हांजी पूछती है, वैसे आज तुम थोड़े अपसेट दिख रहे हो, सब कुछ ठीक है ना? तभी लिन बताता है, ऐसा कुछ नहीं है, मैं ट्रैवल कर कर थक चुका हूँ, इसीलिए ऐसा दिख रहा हूँ। वैसे तुम कहाँ रहती हो? तभी हांजी बताती है, वैसे मेरे घर यहाँ से उतना दूर नहीं है। और वो उसके पापा के बारे में बताने लगती है कि उसके पापा टैक्सी ड्राइवर है। और वो लिन का पापा के बारे में पूछने लगती है। लिन बताता है, मेरे पापा एक सर्जन है। ये सुनने में बहुत कूल लगता है, लेकिन वो उतना कूल नहीं है कहता है। और वो उसका ग्रैंडपा के बारे में बात करने लगता है। दोनों साथ में अच्छे से बात करने लगते हैं। फिर रात को लिन उसका घर जाता है। जब वो लाइट्स को ऑन करता है तभी उसे उसका दोस्त दिख जाता है, जो लिन के लिए सोफा पर बैठकर इंतज़ार कर रहा होता है। लिन उसे देखकर बताता है, तुम मुझे डरा रहे हो। तभी चैन बताता है, तुम मुझे दो प्रॉमिस किए थे, एक तुम मेरे साथ डिनर करोगे, लेकिन तुम मुझे बहुत इंतज़ार करवा रहे हो, और तो और तुम मेरा फ़ोन को कभी भी नहीं उठाते हो। तभी लिन बताता है, मेरा फ़ोन में चार्ज नहीं था। चैन पूछता है, तुम पावर बैंक को भी साथ लेकर जा सकते थे ना, वैसे तुम कहाँ गए थे? लिन बताता है, मैं एक फ्रेंड से मिलने के लिए गया था। तभी चैन पूछता है, क्या तुम्हें गर्लफ्रेंड है? तभी लिन बताता है, अगर तुम मुझसे ऐसे ही सवाल पूछते रहोगे तो मैं रूम चला जाऊंगा। तभी चैन बताता है, तुम्हारे वजह से ही मेरी हाथ टूट चुकी है, तुम मुझे छोड़कर कहीं भी जा नहीं सकते हो। दूसरी तरफ हांजी उसका घर में बैठकर वीडियो गेम खेल रही होती है और वो खुशी से अकेले में बात कर रही होती है। उसे खुश देखकर हांजी का पापा और हांजी के दोस्त दूर से देख रहे होते हैं। हांजी का पापा हांजी का दोस्त से बताते हैं, तुझे नहीं लगता आज हांजी थोड़ी टॉक एक्टिव लग रही है? तभी हांजी का फ्रेंड बताती है, शायद हांजी उस लड़के से मिलकर आई है, इसकी वजह से हांजी अजीब से बर्ताव कर रही है। तभी हांजी का पापा पूछते हैं, कौन सा लड़का? तुम और हांजी मुझे बताया नहीं।
तभी हांजी का दोस्त बताती है, मैं आपसे कहना भूल चुकी थी, आंजी इंटरव्यू के वक्त एक लड़के से मिली थी, तब से ये ऐसे ही कर रही है और वो लड़का बहुत हैंडसम है। तभी हांजी का पापा आंजी का दोस्तों के साथ आंजी से लिन के बारे में पूछने लगते हैं। हांजी लिन के बारे में बताने लगती है। दूसरी तरफ लिन भी उसका दोस्त चैन से हांजी के बारे में बताते हुए ब्लश कर रहा होता है और वो आंजी को वो लड़की मेरी टाइप है कहता है। यहीं पर हमें पता चलता है कि दोनों एक दूसरे से इंटरेस्टेड है। फिर अगले सुबह लिन आंजी के लिए इंतज़ार कर रहा होता है क्योंकि दोनों साथ में काम ढूंढ रहे होते हैं। तभी वह हांजी उसका स्कूटी लेकर आती है और वो एक जगह जाते हैं जहाँ पर एक ही पर्सन के लिए पार्ट टाइम जॉब का अपॉर्चुनिटी होता है। दोनों कंपनी वालों से बात करने के लिए जाते हैं और दोनों कंपनी वालों से हायर करने के लिए कहते हैं। जब कंपनी नहीं मानती है तभी दोनों बताते हैं, हम दोनों को जॉब में रख दो लेकिन एक ही पर्सन का सैलरी दो, कोई प्रॉब्लम नहीं। तभी कंपनी उन दोनों को हायर करने के लिए मान जाती है। इसके बाद दोनों खुशी से वहां से जाते हैं। जाते वक्त लिन हांजी से बताता है, वैसे मेरे पास एक आइडिया है, मुझे डम्पलिंग्स बनाना आता है तो मैं तुम्हारे साथ डम्पलिंग्स को भी सेल करने के लिए आ जाऊंगा। तभी हांजी बताती है, ये भी अच्छा है, तभी हमारे पास दो इनकम सोर्स होंगे कहकर खुशी से मान जाती है। इसीलिए लिन मुस्कुराने लगता है। इसके बाद दोनों स्टोर में जाते हैं और वो बातें करते हुए पीने लगते हैं। तभी लिन बताता है, मैंने आज तक पापा के साथ बैठकर नहीं पिया हूँ। हांजी बताती है, मेरे पापा तो कूल है। फिर रात को हांजी लिन को उसके घर में ले जाती है। हांजी बहुत बार कांस रही होती है, इसीलिए लिन खुद पानी गर्म कर कर आंजी को मेडिसिन देता है। थोड़ी देर के बाद हांजी सोफे पर सो जाती है। लिन आंजी को सुला रहा होता है। तभी वह आंजी का पापा आते हैं। लिन को देखकर हांजी का पापा लिन के ऊपर चिल्लाते हुए पूछते हैं, तुम कौन हो और तुम मेरे बेटी के साथ क्या कर रहे हो? तभी हांजी उठ जाती है। लिन घबराते हुए बताता है, मैं हांजी का बॉयफ्रेंड हूँ। उसे सुनकर हांजी शॉक हो जाती है और वो ब्लश करने लगती है। जब पापा हांजी से पूछते हैं तभी हांजी भी मुस्कुराते हुए मान जाती है। इसे सुनकर लिन बहुत खुश हो जाता है। तभी हांजी का पापा बहुत सवाल पूछने लगते हैं। तभी लिन बताता है, मैं आंजी का बॉयफ्रेंड बनना चाहता हूँ और मैं आपका बेटी का ख्याल रखूंगा कहता है। आंजी लिन को देखकर ब्लश करने लगती है। फिर अगले दिन लिन का ऑनलाइन इंटरव्यू होता है, इसीलिए चैन उसे मदद कर रहा होता है। दूसरी तरफ हांजी अकेले में डम्पलिंग्स को सेल कर रही होती है।
कस्टमर तुम्हारी बॉयफ्रेंड कहाँ है कहकर पूछते हैं। हांजी बताती है, आज लिन थोड़ा बिजी है, अभी आ जाएगा कहती है। तभी वहाँ लिन आता है। लिन का आते ही आंजी लिन को शॉप में छोड़कर इंटरव्यू देने के लिए जाती है और वो इंटरव्यू ख़त्म कर कर आती है। तभी वहाँ उन दोनों का शॉप का ओनर आकर, मुझे फैमिली का कुछ इशू है तो मैं थोड़ी टाइम के लिए शॉप को क्लोज़ कर रही हूँ। तभी हांजी बताती है, तो हम दोनों का पार्ट टाइम जॉब चली जाएगी। तभी शॉप ओनर बताती है, तुम दोनों बहुत टैलेंटेड हो तो तुम दोनों को कहीं भी जॉब मिल सकता है। इसके बाद हांजी और लिन लाइब्रेरी में काम करने लगते हैं। वहाँ से बाहर जाते वक्त लिन को उसका माँ का कॉल आता है और वो लिन से ही कहा है कहकर पूछते हैं, क्योंकि ही के ऊपर पापा गुस्से से चिल्लाते थे, इसके वजह से ई घर में नहीं दिख रहा है। लेकिन माँ लिन को उतना अटेंशन नहीं देते हैं, इसकी वजह से लिन को बुरा लगता है। तभी वहाँ हांजी आती है। उसके फ़ोन बार बार हैंग हो रहा होता है, इसीलिए लिन उसे ठीक कर कर देता है। फिर रात को लिन ही को कॉल कर रहा होता है, लेकिन ही लिन का कॉल को नहीं उठाता है। रूम में लिन चैन का गर्लफ्रेंड के बारे में पूछ रहा होता है, क्योंकि उसके गर्लफ्रेंड उसे ब्लॉक कर चुकी होती है। तभी चैन को पता चल जाता है कि उसका गर्लफ्रेंड उसके साथ ब्रेकअप कर कर किसी और के साथ डेट पर गई है। इसे सुनते ही चैन गर्लफ्रेंड को मिलने के लिए जाता है। दूसरी तरफ आंजी उसके पापा के साथ घर में होती है और वो दोनों नया घर खरीदने के बारे में बात कर रहे होते हैं। फिर अगले सुबह लिन उसका रूम में होता है। चैन और उसका दोस्त हांजी का दोस्त जो फैंसी आइटम बेचती है उसकी लाइफ को देख रहे होते हैं। फिर हम आंजी और उसकी दोस्त को देखते हैं। दोनों हांजी के घर में होते हैं। दोनों मिलकर एक लड़के को और उसका गर्लफ्रेंड को स्टॉक कर रहे होते हैं। यहीं पर एपिसोड टू ख़त्म होता है।